बुद्धि के कारक, फास्ट मूविंग ग्रह, अभिनय कला से जोड़ने वाले ग्रह, जो कानून के ज्ञाता हैं, व्यापारिक उन्नति देते हैं, बंधु सौखे हैं, अध्यापन, संपादन, लेखन का, चित्रकारिता का कार्य कराते हैं, जिनके अपने चाचा के साथ, मामा के साथ, मौसी के साथ, भांजे के साथ, इनके साथ रिलेशन अच्छे होते हैं। भगवान विष्णु से संबंधित जो सामग्री होती हैं, जो धार्मिक कार्य होते हैं, उनको करने से बुध देव प्रसन्न होते हैं। हर तकरीबन कार्यों में निपुण प्लेनेट, जिनके तेज से, जिनकी जल्दबाजी से कार्य सिद्ध होते हैं। कई बार जल्दी निर्णय लेने के बाद पछताते हैं और कई बार अच्छे डिसीजन बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित होते हैं। बुध में वो कला है कि वो जैसे ग्रह के साथ बैठता है उस प्रकार से आपको और हमें फल भी प्रदान करता है। तो आइए वीडियो की शुरुआत करता हूँ। आपको बताना चाहता हूँ कि यह जो बुध ग्रह हैं, कल दोपहर अर्थात 26 तारीख दोपहर एक बजकर सैंतालीस मिनट पर इनका महाराशि परिवर्तन होगा और शुक्र स्वयं करेंगे ताजपोशी और यहाँ पर युति बन जाएगी चार ग्रहों की, बुध, शुक्र, सूर्य और केतु। अब यहाँ पर महत्वपूर्ण फल इसलिए हो जाएगा क्योंकि बुध एक तो अपनी राशि को छोड़ रहे हैं कन्या को, और तुला राशि में चले जाएंगे, शुक्र के घर में जाएंगे। शुक्र स्वयं एक राजयोग बना के बैठे हैं और उस राजयोग को बोलते हैं मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग। अब ये राजयोग 11 नवंबर तक चलेगा। अब इसका प्रभाव बुध के साथ में जब शुक्र की युति बनेगी तो क्या रहेगा, हमारे जीवन में घटनाएं किस रूप में घटित होंगी, ये मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरा सुने, अंत तक सुने, काफ़ी कुछ सीखने को, समझने को आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगा। तो आइए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले आपसे चर्चा करना चाहता हूं उस राशि के बारे में जिसको एक बड़ा मेजर रिलीफ मिलेगा, क्योंकि बुध का परिवर्तन गलत स्थान से निकल के शुभ स्थान में हो रहा है, अच्छी जगह पर हो रहा है। तो नाम है मेष। जितने भी जातक एट प्रेजेंट मुझे मेष के सुन रहे हैं, आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अनुसार आपको पूर्ण रूप से आश्वस्त करना चाहता हूं कि बुध तुला राशि में आएंगे, सप्तम भाव पर आएंगे, शुक्र के साथ में रहेंगे, प्रेम संबंध अच्छे होंगे, दाम्पत्य जीवन में भी एक सुख चैन बनेगा, परंतु 27 अक्टूबर के बाद में परिस्थिति कुछ और फेवरेबल बननी शुरू हो जाएंगी, जब सूर्य अपनी पूर्ण नीचता को त्याग देंगे, छोड़ देंगे, क्योंकि अभी सूर्य केतु का एक ग्रहण दोष भी सप्तम भाव पे बना हुआ है, परंतु ये बुध का परिवर्तन आपके लिए शुभ रहेगा। दिनांक 13 नवंबर तक बुध तुला राशि में गोचर करेंगे, उसके बाद ये वृश्चिक में चले जाएंगे। तो आपको विशेष रूप से आपके सगे संबंधियों का, खास लोगों का सहयोग प्रदान होगा, ये मैं आपको कहना चाहूँगा। अब बात करते हैं आपसे नेक्स्ट राशि की, नाम है मिथुन। आपकी जो गोचरीय स्थिति रहेगी उसके अनुसार मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि दोस्तों आज दोपहर में एक बज के सैंतालीस मिनट पर, यानी कि 26 अक्टूबर, बहुत फेवरेबल है, क्योंकि बुध उस स्थान में आ रहे हैं जिसके ये कारक होते हैं। तो पंचम भाव में रहेंगे, मान सम्मान को लेके रहेंगे, सुख साधनों को लेके रहेंगे, प्रॉपर्टी, वाहन, जमीन जायदाद के स्वामी होकर के रहेंगे, तो पॉजिटिव परिस्थितियों का निर्माण होगा। कुछ अकस्मात धन लाभ के अवसर मिलेंगे। ये मैं कहना चाहता हूँ, शेयर मार्केट में थोड़ा सा हल्का हाथ रखिएगा, क्योंकि सूर्य केतु का ग्रहण बना हुआ है। अभी एटलीस्ट वन वीक तक थोड़ा हल्का चलना है आपको, उसके बाद आप जो चाहते हैं वो कर सकते हैं। साथ ही साथ में जिन लोगों को राजनीति में आ, कोई विशेष कार्य को लेकर के आगे बढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए पॉजिटिव स्थिति बन रही है और सम्मान तो आपका बढ़ेगा ही। तो मिथुन राशि भी एक अच्छी सिचुएशन में है, प्रभावशाली है। आप में करंट थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा। करंट से मतलब ये है कि बहुत तीव्र रहेंगे, तेज रहेंगे, एक्टिवली वर्क करेंगे और एक स्फूर्ति के साथ में करेंगे, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। यानी कि आपके शरीर में तेजी देखने को मिलेगी। थोड़ा गुस्से पर नियंत्रण रखिएगा। नेक्स्ट जो राशि है उसका नाम रहेगा singh. आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अनुसार आपके लिए ये सगे संबंधी, खास लोग, मित्रगण, सगे संबंधियों से सहयोग प्राप्ति हेतु तो बहुत अच्छा है, इसमें तो कोई दो मत नहीं है, परंतु विशेष ध्यान रखना है गले का, क्योंकि गले पर सूर्य केतु बैठे हैं। गले से रिलेटेड पार्ट आपके पीड़ा में रहेगा, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। बट अगर ओवरऑल हम बात करें तो ग्रह स्थिति काफ़ी अच्छी है, पॉजिटिव है। आप अगर कोई लंबी दूरी की यात्रा व्यापारी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ये मैं आपको सलाह दूंगा। बुध अस्त जरूर रहेगा, इसलिए मैं चाहता हूं कि वन वीक के बाद इसका प्रॉपर फल मिलना आपको प्रारंभ हो जाएगा। अगर एक बुध का पन्ना रत्न हो तो पहन लीजिए, नहीं तो हरे रंग के कपड़े या हरे एक रूमाल अपनी पॉकेट में अवश्य रखें, ये मैं कहना चाहूँगा।
अब आपसे बात करेंगे नेक्स्ट राशि। जितने भी जातक वृषभ के हैं उनकी जो ग्रह स्थिति रहेगी वो यहाँ पर पॉजिटिव नहीं दिखाई पड़ती, क्योंकि धन को लेके रोग स्थान में रहेंगे, बुद्धि को लेके रोग स्थान में रहेंगे, तो ऐसी स्थिति में ये आपके धन की हानि कर सकते हैं, बीमारियों में पैसा खर्च करवाएंगे और अननेसेसरी टेंशन बनी रहेगी, क्योंकि सूर्य व केतु का एक ग्रहण दोष भी यहाँ बनेगा। तो इस कारण से भी परिस्थितियाँ आपके लिए तनावपूर्ण हो सकती हैं। थोड़ा ध्यान रखें इस बुध के परिवर्तन में, स्त्री पक्ष से या पुरुष पक्ष से, यानी कि अपोजिट को एक दूसरे के हानि उठानी पड़ सकती है, ध्यान रखें। ये मैं आपसे कहूँगा। कोई षड्यंत्र आपके खिलाफ रचा जा सकता है, ऐसा ग्रह गोचर इशारा कर रहा है। कर्क राशि की यदि बात करें तो ये कह सकता हूँ निसंकोच भाव से कि अच्छा है, पर बुध के पास डिपार्टमेंट अच्छे नहीं है। खर्च का डिपार्टमेंट लेकर के चतुर्थ भाव में आ जाएंगे, विल पावर को लेकर के आएंगे तो वो तो अच्छा है कि आपको मन से अच्छा बना देंगे। सिंगर्स के लिए, राइटर्स के लिए, सीए, लेक्चरार, प्रोफेसर, संपादन, लेखन से जुड़े लोगों के लिए तो अच्छा है, परंतु खर्चों में वृद्धि अधिक होगी, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। फिजूल खर्ची बढ़ेगी। जितने भी ज़्यादा कन्या के मुझे भी सुन रहे हैं, आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अनुसार बहुत बढ़िया है, नो डाउट अच्छा रहेगा। धन के दृष्टिकोण से बहुत ही सुंदर योग बन रहा है। सम्मान के लिए, जॉब के, कैरियर के लिए और सरकारी नौकरी से जुड़े लोगों के लिए बहुत ही शुभ ग्रह गोचर आपकी राशि में बन रहे हैं। तुला के दोस्तों, आपकी ग्रह स्थिति, आपके राशि के स्वामी शुक्र हैं, एक मालव्य राजयोग बना के बैठे हैं, बुध भी साथ में रहेंगे, भाग्येश होकर के रहेंगे, तो आपके भाग्य के लिए अच्छा है, आपके सम्मान के लिए अच्छा है, आपके व्यक्तित्व के लिए अच्छा है, बहुत अच्छा है। और इनफैक्ट लोग स्वतः आपकी ओर खिंचेंगे, आपकी वाणी में, आपके बॉडी में किस प्रकार का आकर्षण रहेगा कि लोग आपसे बात करना पसंद करेंगे। जो लोग आपसे रूठ गए हैं पुनः आपके जीवन में वापस लौटने का प्रयास करेंगे। वृश्चिक राशि की जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अनुसार खर्चों में वृद्धि ये मेरे को यहाँ दिखाई दे रही है, यही आपके तनाव का कारण बनेगी मूल रूप से। इसलिए आपको संतुलित खर्चे करने हैं, योजनाबद्ध तरीके से कार्य करना है। मकर, आपके लिए जो स्थिति है वो यहाँ पर पॉजिटिव है, क्योंकि कर्म भाव पर आपके भाग्येश आ जाएंगे। ये एक सुंदर अच्छी बात है कि बुध कन्या राशि से नेक्स्ट होंगे तुला में, तो धन के लिए अच्छे हो जाते हैं, भाग्य के लिए अच्छे हो जाते हैं। परंतु पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना और आपको पैरों में दर्द की शिकायत आएगी, इस बात का भी आपको विशेष ध्यान करके चलना होगा। अदरवाइज तो जो ग्रह गोचर है वो काफ़ी पॉजिटिव दिखाई पड़ता है।
यदि हम बात करें धनु राशि की, तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आपकी जो स्थिति है वो बहुत पॉजिटिव है और इसका विशेष कारण है कि लाभ स्थान में आपके कर्मेश रहेंगे और सप्तमेश रहेंगे। आपको जीवन साथी से सहयोग मिलेगा, जीवन साथी के सहयोग से आपके कार्य सिद्ध होंगे, मन वांछित इच्छाओं की पूर्ति होगी, ये मैं कहना चाहता हूँ। विदेशों से रुके हुए फंसे हुए काम आपके बनते हुए नजर आ रहे हैं, शुभ रूप में बनते हुए नजर आ रहे हैं, इसीलिए भी आपका ग्रह गोचर पॉजिटिव है, लाभप्रद है। आपके लिए बुध का परिवर्तन व्यापारिक उन्नति से अच्छा रहेगा। कुंभ की जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अनुसार मैं कह सकता हूं कि विद्यार्थी, प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले, उनके लिए अच्छा है। जो लोग आईटी में हैं, कंप्यूटर साइंस में हैं, हार्डवेयर हैं, सॉफ्टवेयर का काम करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा है। टेक्निकल एजुकेशन से जुड़े लोगों के लिए भी अच्छा है, क्योंकि आपके बुद्धि पर मंगल बैठा है। तो आपके लिए यह बुध का परिवर्तन अच्छा रहेगा। शुक्र का केंद्र त्रिकोण राजयोग भी बना हुआ है बुध के साथ में, तो इन दोनों ग्रहों के आपसी सहयोग से कार्य आपका सिद्ध हो जाएगा। यदि बात करें मीन राशि की, तो मैं ये कह सकता हूं कि आपका लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि बुध चले जाएंगे अष्टम में। आपके अष्टम भाव में ही चार चार ग्रह रहेंगे, ये ठीक नहीं है। केतु भी, सूर्य भी, बुध भी, शुक्र भी, मेन इंपॉर्टेंट प्लेनेट सारे अष्टम में चले गए। ये पीड़ादायक है, थोड़ा ध्यान रखें, सावधानी से रहें, स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें, ये मैं आपसे कहूँगा। दोस्तों, आपका ग्रह गोचर, आपका राशिफल बुध परिवर्तन का आज ही से हो रहा है। अगर आप Kundli बनवाना, दिखवाना, पूजा पाठ कराना चाहते हैं तो हमें संपर्क कर सकते हैं। लुधियाना, जलंधर, अमृतसर, जम्मू व आप मुंबई में मिलने के लिए मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। अक्टूबर एंड में और नवंबर के फर्स्ट टेन डेज़ में मैं मुंबई में भी हूँ। अभी आपसे ज़्यादा चाहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।